नमस्कार, कैसे हैं आप? सोनिया गांधी को इस बात का अंदाजा लग गया कि जैसे 2019 में rahul gandhi अमेठी से हार रहे हैं, वो रायबरेली से हार ही नहीं रहे, जमानत भी जब्त हो जाएगा। इस अपमान से बचने के लिए सोनिया चाहती तो चुनाव ही नहीं लड़ती और ये कह दिया जाता कि 75 साल से ज्यादा उनकी उम्र हो गई है। भले ही narendra modi इसको फॉलो नहीं करें, वो फॉलो कर रहे हैं और वो अब सक्रिय राजनीति में नहीं रहेंगी, वो गार्जियनशिप की भूमिका में होंगी, चुनाव नहीं लड़ेंगी। लेकिन सोनिया गांधी ने राज्यसभा से बैकडोर से सत्ता में एंट्री करने की तैयारी कर ली। सोनिया अब राजस्थान से congress पार्टी की राज्यसभा एमपी होंगी, अपर हाउस में बैठेंगी और congress पार्टी पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से काबिज रहेंगी। सोनिया ने भले केंद्र में मनमोहनी सरकार बना दी, लेकिन 10 साल तक वो सुपर पावर रही। पहली बार देश में हुआ कि सरकारी मंत्रिमंडल से, प्रधानमंत्री के मंत्रिमंडल से बड़ा सोनिया गांधी का राष्ट्रीय सलाहकार परिषद था, जिसमें हर्ष मंदर और योगेंद्र यादव जैसे लोग हुआ करते थे, अरुणा राय जैसे लोग हुआ करते थे। ये लोग सरकार चलाते थे। लेकिन अब सोनिया तो सरकार में दूर दूर तक सोनिया दिखाई नहीं दे रही, तो फिर राज्यसभा जाने के मायने क्या हैं? दरअसल 10 जनपद पर सोनिया का कब्जा है और यदि वो मेंबर पार्लियामेंट नहीं रहेंगी तो मोदी ने जिस तरह से इन सब से एसपीजी छीना, जो मौज ले रहे थे प्रधानमंत्री के परिजन होने के नाते, तो प्रधानमंत्री के परिजन तो बहुत सारे हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ सोनिया, राहुल और प्रियंका के पास एसपीजी था। वो एसपीजी छीनना आसान नहीं था। सोनिया जानती है कि मेंबर पार्लियामेंट हटते ही 10 जनपद उनसे छिन जाएगा और 10 जनपद का छिन जाना मतलब सोनिया कुनबे की पूरी तबाही। एक एक सामान, एक एक टेबल कुर्सी यदि घर से निकलती तो उसके कैमरे रिकॉर्डिंग होती कि क्या कुछ है घर में। और फिर उसके बाद 10 जनपद में सरकार का कैमरा होता, 10 जनपद का वो चर्च दिखाई देता, वो कहा जा, वो कहा जाने वाला कब्रें दिखाई देती, तो सच सामने आता। दरअसल 10 जनपद को कब्जे में रखने के लिए सोनिया ने एक ऐसा प्रपंच किया कि 6 साल तक, मतलब narendra modi के तीसरा कार्यकाल पूरा खत्म हो जाएगा और सोनिया यदि जीवित रहीं तो राज्यसभा का मेंबर रहेंगी और 10 जनपद पर कब्जा रहेगा।
दरअसल दस जनपद से एक तिलिस्म है, वो भारत के प्रधानमंत्री के सरकारी निवास से भी बड़ा घर है। बाहर से आप दस जनपद को देख भी नहीं सकते, दस जनपद की तस्वीरें भी सामान्यतः नहीं आती। दस जनपद आप प्रधानमंत्री के सरकारी निवास पर तो परिंदा पर मार सकता है, लेकिन दस जनपद पर नहीं। तो आखिर दस जनपद में क्या छुपाना चाहती है सोनिया, और ऐसी क्या व्यवस्था है कि जो सोनिया गांधी पिछले पांच साल में एक या दो बार भी रायबरेली नहीं गई, वो आगे भी नहीं जाती, मेंबर पार्लियामेंट होती। दरअसल रायबरेली में अब congress के पास विधायक तक नहीं है। ऐसी दुर्गति सोनिया गांधी की हो गई है। तो तय सा था कि रायबरेली में उनका जमानत जब्त हो जाता, और जब सोनिया का रायबरेली में जमानत जब्त हो जाता तो ये अपमान होता। congress पार्टी का एकमात्र सांसद Uttar Pradesh जैसे बड़े राज्य से सिर्फ रायबरेली में है। अब वो रायबरेली भी congress मुक्त हो जाएगी। सो congress की ये पीड़ा नहीं है, congress की पीड़ा सोनिया गांधी को सदन में बनाए रखने की है। congress की पीड़ा rahul gandhi को सदन में बनाए रखने की थी। उन्हें लगता था कि देश में राहुल कहीं नहीं जीत पाएंगे, तो 70 से 80% मुस्लिम बहुल इलाके वायनाड ले जाया गया। सोनिया गांधी के लिए देश में कोई ऐसा जगह congress को दिखाई नहीं दिया जहां ये पूरा भरोसा हो, शत प्रतिशत भरोसा हो कि इस संसदीय क्षेत्र को congress जीत ही जाएगी। तो क्या देश में कोई ऐसा संसदीय क्षेत्र नहीं बचा जहां से congress ये भरोसा दिला सके सोनिया को कि वहां से वो जीत ही जाएंगी? जननेता बैकडोर से एंट्री करे, ये अपमानजनक होता है। प्रधानमंत्री narendra modi गुजरात से हैं। शरद पवार अक्सर कहा करते थे कि मोदी ही हिम्मत कर सकते हैं कि दूसरे राज्य में जाकर के चुनाव लड़ें। जितनी बार narendra modi जब वाराणसी से सांसद बने, दर्जनों बार वो वाराणसी गए, पूरे बनारस जैसे ऐतिहासिक शहर का कायाकल्प कर दिया। लेकिन अमेठी और रायबरेली भले ही सत्ता की का केंद्र रहा हो दशकों से, लेकिन आज भी अपने दुर्दशा के लिए रो रहा है। सोनिया और गांधी नेहरू परिवार से रायबरेली और अमेठी को बस यही मिला है। ये दिखानी चाहिए तस्वीर कि रायबरेली में सोनिया गांधी कितनी बार गई और क्या कुछ कर पाई। रायबरेली से भागकर सोनिया राज्यसभा के माध्यम से congress पार्टी पर कब्जा जमाए रखना चाहती हैं। दरअसल जब तक आप संसद के सदस्य नहीं होते आपकी कोई हैसियत नहीं रह जाती। प्रियंका वाड्रा उसी हैसियत के लिए त्राहिमाम कर रही है। सोचिए, congress पार्टी से एक शायर, एक शायर इमरान प्रतापगढ़ी जो माफियाओं के महिमा मंडन की शायरी करता है, वो राज्यसभा जा सकता है, प्रियंका वाड्रा नहीं। तो राज्यसभा तो प्रियंका वाड्रा को भेजा जा सकता था।
लेकिन राज्यसभा प्रियंका वाड्रा को भेजे जाने की लड़ाई ऐसी हुई कि मध्य प्रदेश में congress की टूट हो गई और सत्ता भी चली गई। इसीलिए प्रियंका को राज्यसभा से भेजना भी अब उनके लिए आसान नहीं है, जितनी आसानी से सोनिया वहां पे चली गई। और सोनिया की लाचारी देखिए कि उस अशोक गहलोत के एहसान से वो राज्यसभा गई हैं। मतलब राज्यसभा के लिए भी सही और सटीक जगह सोनिया गांधी को नहीं मिल पाया। ये बदलाव है। तो क्या 10 जनपद पर सोनिया हमेशा से काबिज रह पाएंगी एक सामान्य सांसद के रूप में, और सिर्फ और सिर्फ 10 जनपद बचाने के लिए ऐसा प्रपंच किया गया है कि सोनिया को हर हाल में संसद का सदस्य बनाए रखा जाएगा? और क्या इसीलिए सोनिया के लिए ही मनमोहन सिंह जो इतनी बुरी स्थिति में है शारीरिक रूप से, उम्र के कारण, उनका भी कार्यकाल बढ़ाया जा रहा है। संसद का सदस्य ऐसा होना चाहिए था जो अपने संसदीय क्षेत्र के लिए काम कर सके, सदन में पार्टी की आवाज उठा सके। ऐसे मनमोहन सिंह जो पिछले 10 साल में एक सवाल भी सदन में नहीं उठा पाए, वो राज्यसभा के सदस्य हैं और आगे भी रहेंगे। ऐसी सोनिया गांधी जो 10 जनपद से निकलकर congress मुख्यालय में भी congress पार्टी के अध्यक्ष के रूप में रह करके भी झंडा तोलन करने नहीं जाती, बीमारी के बहाने से delhi नेशनल कैपिटल में प्रचार भी नहीं करती, वैसी सोनिया गांधी राज्यसभा पर काबिज होना चाहती है ताकि 10 जनपद बचाया जा सके। क्या 10 जनपद का रहस्य कभी मोदी खोल पाएंगे अपने शासनकाल में? क्योंकि मोदी के पास अब 5 साल हैं और सोनिया के पास राज्यसभा के लिए 6 साल। तो क्या 10 जनपद का वो सच मोदी काल में देश जान पाएगा? इतना बड़ा रहस्य जिसे बचाने के लिए इतना बड़ा अतिक्रम किया गया। बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।